Hello everyone, welcome to my YouTube channel Meenakshi maths classes. तो ये जो आज हम अपनी वीडियो स्टार्ट करने जा रहे हैं, इसमें हम चैप्टर नंबर 4 जो है हमारा ratio proportion and unitary method, इसकी हम ब्रेन टीजर है जो हमारी, उसका हम क्वेश्चन नंबर 4 करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा, अच्छा हाँ, एक और मुझे ये कहना था कि कई बच्चे मेरे पास रिप्लाई करते हैं कि मैम वीडियो क्लियर नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो अब videos डल रही हैं ये तो ठीक है, ये तो मीन्स इनकी क्वालिटी भी ठीक है, लेकिन जो स्टार्टिंग की वीडियो है चैप्टर नंबर 1 में जो वहाँ पर वीडियो क्लियर नहीं है, उसका रीज़न ये है कि जिस टाइम लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था तो इसके ऊपर एक मीन्स लिमिट थी कि जो आप videos अपलोड कर रहे हैं उनकी वो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी मीन्स उसकी क्वालिटी को डिक्रीज़ कर दिया गया था कि ज़्यादा किसी की भी वीडियो अच्छी क्वालिटी में वहाँ पर रिकॉर्ड नहीं हो रही थी। ठीक है, तो वहाँ पर थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। और मैं आपको एक ये बता दूँ कि वीडियो जो होती है, वीडियो आप जब जहाँ आप ओपन करते हो, अगर आप उसके राइट कॉर्नर में देखोगे तो वहाँ 3 डॉट्स होते हैं। अगर आप उन डॉट पर क्लिक करोगे तो वहाँ से आपके पास ऑप्शन आ जाती है कि आपको अपनी वीडियो की क्वालिटी अगर इंक्रीज़ करनी है, मीन्स मे भी शायद वहाँ 144p आपको शो कर रहा हो, तो ये सबसे लो क्वालिटी होती है, इस पर वीडियो आपको क्लियर नहीं दिखेगी। तो आप वहाँ से वीडियो की क्वालिटी को इंक्रीज़ करते हैं तो आपको वीडियो बहुत क्लियर अच्छे से नज़र आएगी। तो अब हम यहाँ पर अपना क्वेश्चन 4 स्टार्ट करते हैं। Fill in the boxes so that the numbers are in proportion. आपको यहाँ पर ये 3 नंबर तो दिए हुए हैं, यहाँ पर एक बॉक्स के अंदर नंबर नहीं लिखा हुआ है, मीन्स हमें ही फाइंड करना है कि हमें यहाँ पर क्या लिखना है। Fill in the boxes so that the numbers are in proportion, ताकि जो भी हम यहाँ नंबर लिखें तो वो चारों ही नंबर हमारे किस में आ जाएं, वो Proportion में आ जाएं। ठीक है, तो मैं यहाँ से ये दो यही नंबर्स दोबारा लिख रही हूँ। 18, यहाँ पर बॉक्स है, बॉक्स में कोई नंबर आएगा, और यहाँ 96, तो मैं यहाँ ले लेती हूँ कि यहाँ पर क्या आएगा, x आएगा। तो यहाँ ये नहीं लगाने, कोमास नहीं लगाने। अगर ये Proportion में है तो मीन्स यहाँ पर रेशियो का सिंबल आएगा और यहाँ Proportion का। ठीक है, अब उन्होंने बोला है कि जो भी नंबर आप यहाँ पर फाइंड करके आप यहाँ लिखेंगे तो ये चारों नंबर Proportion में आ जाएंगे। ठीक है, जब मैंने आपको पहले भी क्लियर किया था कि जब आपसे पूछा जाता है कि यहाँ बॉक्स के अंदर कुछ लिखो, मीन्स ये यस है, मीन्स आपके Proportion में है, तब तो आपको लिखना है product of extremes is equal to product of means. Product of extremes is equal to product of means, ठीक है। Product of extremes is equal to product of means. अब आपको ये लगेगा कि मैम कहीं पर आप इक्वल डालते हो और कहीं पर छोटी सी लाइन लगाकर आप क्वेश्चन कर देते हो, हमें कैसे पता चलेगा कि किस क्वेश्चन में हमें लाइन लगा के करना है और किस में इक्वल का सिंबल लगाना है। जब आप फाइंड करोगे कि क्या नंबर आएगा, एक्स आएगा, तब तो आपको इक्वल लगाना है। क्यों? क्योंकि ये चारों नंबर आपके Proportion में हैं, मीन्स उन्होंने यस ही बोला है, तब तो हमारे पास कंडीशन ही यही होती है कि प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स और प्रोडक्ट ऑफ मीन्स हमारे क्या होता है, इक्वल होता है, तब तो मैं यहाँ इक्वल लेती हूँ। और जब हमें पूछा जाता है कि क्या चार नंबर Proportion में हैं या नहीं है, मीन्स आपको बताना है यस या नो में, तो हमें लेफ्ट हैंड साइड का आंसर अलग निकालना पड़ता है, राइट हैंड साइड का आंसर अलग, मीन्स प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स अलग से फाइंड करना पड़ता है और प्रोडक्ट ऑफ मीन्स अलग से, और फिर हम देखते हैं कि दोनों आंसर बराबर आए हैं या नहीं, ठीक है। आप उसको बीच में ऐसा मत करना कि हर एक क्वेश्चन में बीच में इक्वल इक्वल लगाते चले जाओ, तो वहाँ पर गलती हो जाएगी, ठीक है। आप ये याद रख लो, जिसमें एक्स करना है ना, एक्स फाइंड करना, उसमें तो इक्वल आएगा ही आएगा और दूसरे में लाइन लगानी है, ठीक है। तो प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स क्या बनेगा, हमें इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, means 24 multiply by 96 is equal to and product of means, means यहाँ पर हम क्या लिख लेंगे 18 एंड एक्स को हम क्या कर लेंगे मल्टीप्लाई। अब मुझे फाइंड करना है कि यहाँ पर ये x की जगह क्या लिखा जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ, 24 multiply 96 is equal to, ये x को मैंने यहीं लिखा रहने दिया। अब आप यहाँ देखिए ये 18 यहाँ मल्टीप्लाई में है, तो इधर जाके कहाँ चला जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा। आप इसको जितना कैंसिल कर सकते हो आप इसको कैंसिल करो, ठीक है। जितना ज़्यादा आप कैंसिल कर पाओ इसको कैंसिल करो, चाहे किसी भी नंबर से आप इसको कैंसिल करें। अब आप यहाँ से देख लें 18 और 24 हैं, मुझे पता है 2 की टेबल में 2 9 are 18 हो गया कैंसिल, और 2 की टेबल से 24 भी कैंसिल हो जाएगा, 2 1 are 2, 2 2 are 4, ठीक है, हो गया, ठीक है। अब देखो ये दोनों 2 की टेबल में तो नहीं आते, लेकिन 3 की टेबल में आएंगे, 3 3 are 9, 3 4 are 12, हो गया कैंसिल। अब 3 की टेबल में 4 नहीं आता, मीन्स इसको नहीं कैंसिल कर सकते, तो दूसरे के साथ देखो क्या 396 को कर देगा, कर देगा, 3 1 are 3, 3 3 are 9, 3 2 are 6, ठीक है। तो ये आ गया। अब आपको क्या करना है, इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करो, 4 मल्टीप्लाई बाय 32, 4 2 are 8 and 4 3 are 12, 128। इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, हमारे पास आया 120 is equal to x. अब 120 is equal to x means अगर कोई दो चीज़ें आपस में बराबर हैं तो आप लेफ्ट वाले को उठा के नहीं, राइट वाले को उठा के लेफ्ट में ले आओ, लेफ्ट वाली चीज़ को उठाकर राइट में ले आओ, उससे कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका x का आंसर आ जाएगा 128, ये आपका इसका आंसर है। अब है बी पार्ट। अब यहाँ पर भी हमें फाइंड करने के बॉक्स में हमें क्या लिखना है, तो मैं यहाँ से ले लेती हूँ 1000, 500, 200 और यहाँ पर एक बॉक्स है जिसमें हमें एक नंबर फाइंड करना है कि यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा, ठीक है। तो हम बॉक्स में क्या लिखेंगे, x, यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर हमारे रेशो के साइन और यहाँ पर Proportion का साइन। ठीक है, अब हमें पता है प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स वो किसके इक्वल आएगा, प्रोडक्ट ऑफ मीन्स के। ठीक है, तो हम यहाँ लिख लेते हैं product of extremes is equal to product of means. Clear है। अब आप देखें product of extremes means 1000 multiply by x is equal to product of means 500 multiply by 200। अब हमें तो यहाँ से इस x का आंसर फाइंड करना है, जिसका फाइंड करना है ना इसको अकेला रहने देना है और जो कुछ बचा उसे दूसरे साइड ले जाएंगे। मीन्स 500 मल्टीप्लाई बाय 200, ये 1000 यहाँ मल्टीप्लाई में, लेकिन मुझे यहाँ से हटाना है क्योंकि मुझे x चाहिए, सिर्फ x का ही आंसर निकालना है, तो इसको यहाँ से हटाना पड़ेगा। यहाँ ये मल्टीप्लाई में तो इधर जाके कहाँ जाएगा, डिवाइड में। 1 0 से 1 0 कैंसिल, इस वाली 0 से ये वाली 0 कैंसिल, इस वाली 0 से ये वाला कैंसिल, मीन्स नीचे तो सारा ही कुछ कैंसिल हो गया, सिर्फ 1 रह गया। तो x का आंसर क्या आ जाएगा, यहाँ से एक तो 0 है और 5 और यहाँ से 2, मीन्स 50 और 2 है, तो 50 और 2 कितने होते हैं, 100। ठीक है, तो यहाँ पर आपको इस बॉक्स में क्या लिखना पड़ेगा, 100। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा इसका, 100। तो इस वीडियो में यहाँ पर ये मैं यहीं पर इसको स्टॉप कर रही हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को subscribe करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि उससे आपको मैं जो भी न्यू अपडेट होगी, जो भी मैं वीडियो डालूंगी वो आपको सबसे पहले मिल जाएगी। वीडियो को देखने के लिए thank you so much.